नमस्कार, Jay Hind Dosto. आज हम देखने वाले हैं EDU_TERIA की तरफ से जो आपका बिहार स्पेशल निकाला गया है उसी का हम प्रैक्टिस सेट स्टार्ट किए हुए हैं। वैसे इसका प्रीवियस ईयर आपका कंप्लीट हो चुका है और ये आपका नया प्रश्न है, तो उम्मीद है कि आप इसको पूरा देखेंगे। आज थोड़ा सा वीडियो अपलोड करने में ज़्यादा लेट हो गया है हमें, इसके लिए आप सभी लोगों से माफ़ी चाहेंगे। उम्मीद है कि आप इसको पूरा देखेंगे। कल आपका जो है प्रैक्टिस सेट आपका घटना चक्र का आएगा, जो आपका प्रीवियस ईयर निकाला गया है Bpsc का। उसके बाद आपका जो वीडियो आने वाला है, जो EDU_TERIA की तरफ से पाँच हज़ार प्लस क्वेश्चन निकाला गया है, वो भी आपका कल ही वीडियो आएगा। तो उम्मीद है कि आप उसको भी आप देखेंगे और यहाँ से भी आप रिवीजन अच्छे तरीके से कर पाएंगे। तो पहला प्रश्न आपका है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे छोटा जिला जो है कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से तो आपको याद ही होगा, ये आपका हो जाएगा ऑप्शन डी शिवहर। शिवहर जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए, आप हमारे जब वीडियो में जाते होंगे तो आपको फास्ट रिवीजन कराया जाता होगा, और भी आप बहुत सारा यूट्यूब पे वीडियो देखते होंगे, उसमें आपको कहीं ना कहीं वीडियो का लेंथ बहुत ज़्यादा अधिक होता है, उससे क्या है कि आपका टाइम वेस्ट होता है। वैसे आपके पास भी ये किताब होगा ही, बहुत सारे के पास किताब ही होगा, लेकिन सुनने से बहुत ज़्यादा चीज़ें जो है याद होता है। तो फास्ट रिवीजन कीजिए और बुक से भी अपना एक बार दो बार पढ़ लेंगे तो वहाँ से भी आपको याद हो जाएगा। चलिए, कोपेन के अनुसार दक्षिण बिहार किस जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा, दूसरे का है बी, यानी ए डब्ल्यू जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। बिहार में सर्वाधिक वर्षा किस मानसून द्वारा होता है? बिहार में सर्वाधिक मानसून किस वर्षा के द्वारा होता है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, दक्षिण पश्चिम हो जाएगा। बी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। बल सुंदरी मिट्टी का विस्तार बिहार के किन क्षेत्रों में है? तो बिहार के कौन से क्षेत्रों में है? तो वैसे आपका उत्तर जो है ऑप्शन ई हो जाएगा, एक से अधिक हो जाएगा। देखिए, दरभंगा हो जाएगा, मुजफ्फरपुर हो जाएगा और सहरसा हो जाएगा। तो आंसर जो है आपका एक से अधिक हो जाएगा। पुनपुन नदी किस स्थान पर गंगा नदी में प्रवेश करती है? तो आप याद रखेंगे ये आपका हो जाएगा ऑप्शन बी फतुहा। क्या हो जाएगा? फतुहा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण बिहार की सबसे लंबी नदी है? देखिए, सबसे लंबी की बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए सोन नदी। क्या हो जाएगा? सोन नदी। आगे प्रश्न है, बोला कि तेलहर कुंड किस जिले, किस जिले में स्थित है? तेलहर कुंड, तो तेलहर कुंड की बात करेंगे तो ये आपको कैमूर जिला में देखने को मिलता है, ऑप्शन ए। बिहार में नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होता है? तो बिहार में आपका होता है ऑप्शन सी रोहतास जिला में, जो कि नहर से अधिक होता है। आगे है बाण सागर जल विवाद जो है किसके मध्य स्थित है? तो ये जो आपका स्थित है उत्तर प्रदेश बिहार, यानी ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। बिहार स्कूटर्स लिमिटेड जो है कहाँ पर स्थित है? तो ये आपको दोस्तों देखने को मिलता है फतुहा में। कहाँ पे? फतुहा, यानी ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। बिहार स्टार्टअप नीति की शुरुआत कब किया गया था? बिहार स्टार्टअप नीति तो दोस्तों ये आपका किया गया था 2017 में, यानी ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। प्रसिद्ध बराबर की गुफाएं जो है कहाँ पर स्थित हैं? तो बराबर की गुफाएं की बात करेंगे तो ये आपको जहानाबाद में देखने को मिलता है, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। बिहार के किस राजनेता को लोकनायक, लोकनायक के उपनाम से जाना जाता है?
तो सही आंसर आपका तेरह का हो जाएगा ऑप्शन बी जयप्रकाश नारायण हो जाएगा, बी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं अगला आपका प्रश्न क्या है। अगला है कि निम्न में से कौन बिहार का प्रथम हिंदी समाचार पत्र है? बिहार का हिंदी प्रथम पूछ रहा है तो ये आपका हो जाएगा बिहार बंधु। क्या हो जाएगा? बिहार बंधु। आगे आपका प्रश्न है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से किसके द्वारा बिहार साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना किया गया था? बिहार साइंटिफिक, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा इमदाद अली खान। इमदाद अली खान। बिहार की पहली मैथिली फिल्म कौन सी थी? जो पहली फिल्म थी मैथिली वाला, ये आपका हो जाएगा कन्यादान। क्या हो जाएगा? कन्यादान जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। बिहार अक्षांशीय विस्तार पूछ रहा है, तो बिहार का जो अक्षांशीय विस्तार हो जाएगा ये आपका हो जाएगा 24 डिग्री करके, यानी आपका ऑप्शन ए जो है ए सही उत्तर हो जाएगा। आगे है जनसंख्या की दृष्टि से बिहार का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो जनसंख्या की दृष्टि की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए शेखपुरा। क्या हो जाएगा? शेखपुरा। सत्रहवीं बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में निर्वाचित महिला विधायकों की संख्या जो है कितना है? तो आप सब लोग याद रखेंगे करीबन आपका महिला की जो संख्या है आपका 26 है। कितना? 26। बिहार सरकार द्वारा सात निश्चय वन की शुरुआत जो है कब किया गया था? तो ये जो आपका किया गया था 2015 में किया गया था, बी सही इसका उत्तर हो जाएगा। आगे है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्तियां राज्यपाल में निहित है? तो राज्यपाल में निहित है तो अनुच्छेद एक सौ चौवन, अनुच्छेद एक सौ चौवन। बिहार में ग्राम सभा के कितनी बैठकें एक वर्ष में बुलाए जाने का प्रावधान है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी चार, याद रखेंगे चार इसका सही आंसर हो जाएगा। स्थानीय शासन को किस वर्ष राज्य सूची का विषय जो है बनाया गया था? तो ये जो आपका राज्य सूची का विषय बनाया गया था वर्ष 1935, यानी ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। विधान परिषद साधारण विधेयक को कब तक रोक सकता है, यानी कब तक इसको रोक सकता है? तो ये आपका तीन माह तक रोक सकता है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न आपका है, बोला कि विधान परिषद में कुल कितने सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं? तो राज्यपाल की अगर हम बात करेंगे तो एक बटा छः, यानी ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से किस राजधानी का निर्माण बिंबिसार के दरबारी वास्तुकार महागोविंद द्वारा किया गया था? महागोविंद के द्वारा, तो ये जो आपका किया गया था राजगृह है, यानी ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। आगे आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने बोध गया में महाबोधि वृक्ष को क्षतिग्रस्त किया था? तो क्षतिग्रस्त किसने किया था? ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी शशांक के द्वारा किया गया था। औरंगजेब के पौत्र राजकुमार जो कि अजीम ने पटना का नया नाम क्या रखा था? पटना का जो नया नाम रखा गया था आपका हो जाएगा अजीमाबाद। क्या हो जाएगा? अजीमाबाद, यानी अपने ही नाम पे ये मान सकते हैं, ठीक है।
बिहार के मनेर में स्थित जो कि मखदूम शाह दौलत का मकबरा किस मुगल शासक के शासनकाल में बना था? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा ऑप्शन सी जहांगीर। क्या हो जाएगा? जहांगीर। 1922-23 में मुंगेर में आयोजित किसान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो किसान सभा के जो अध्यक्ष थे वे आपके हो जाएगा मोहम्मद जुबैर। मोहम्मद जुबैर। भारत छोड़ो आंदोलन के समय जयप्रकाश नारायण अपने साथियों के साथ कहाँ की जेल की दीवार फांद करके भागने में सफल हुए थे? तो सभी को पता ही होगा। इसका जो आंसर है आपका थर्टी वन का आपका हो जाएगा हजारीबाग का जेल था, यानी ऑप्शन ए। पटना कलम के अंतर्गत निर्मित चित्रों में सामान्यतः किस विषय का चित्रण हुआ है? तो दोस्तों ये आपका हो जाएगा बिहार के सामान्य जनजीवन हो जाएगा, ए इसका सही आंसर हो जाएगा। असहयोग आंदोलन के समय सदा सदाकत आश्रम से द मदरलैंड नामक अखबार पत, अखबार का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया था? तो ये किया गया था मजहरुल हक, यानी ऑप्शन ए इसका उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किसे अपराधी जिला अपराधी जिला घोषित किया गया था? तो ये जो अपराधी जिला घोषित किया था सारण को, यानी ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। आगे आपका प्रश्न बोल रहा है कि द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन जो है किसके शासनकाल में हुआ था? सेकंड वाला। तो सेकंड जो आपका हुआ था ऑप्शन सी कालाशोक के समय में हुआ था। बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु सम्राट अशोक ने श्रीलंका किसको भेजा था? तो श्रीलंका की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा महेंद्र को भेजा था, यानी ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। किस तिब्बती बौद्ध यात्री ने नालंदा और औदंतपुरी में हुए बख्तियार खिलजी के आक्रमण का वर्णन किया है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी धर्म स्वामीन। धर्म स्वामीन। हुमायूं के समय बिहार पर किसका अधिकार था? हुमायूं के समय की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा अफगानियों का यहाँ पे अधिकार था, यानी ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। बिहार को मुगल साम्राज्य के सूबा यानी प्रांत के रूप में दर्जा दिया था कब? तो ये जो आपका दर्जा दिया गया था 1580 में दिया गया था, यानी ऑप्शन सी जो है इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे आपका प्रश्न है कि अंग्रेज व्यापारियों ने पटना में किस वर्ष अपना फैक्ट्री जो है स्थापित किया था? तो देखिए फैक्ट्री की बात करेंगे तो ये आपका सोलह सौ इक्यावन में किया गया था, ऑप्शन जो है आपका बी सही आंसर हो जाएगा। कुंवर सिंह ने किस युद्ध में नाना साहब को सहयोग किया था? तो आप सभी लोग याद रखेंगे कानपुर युद्ध, यानी ऑप्शन ए। अगला है पा, यानी पालकालीन, पालकालीन चित्रकला का भित्ति चित्र रूप जो है कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो ये आपको देखने को मिलता है आपका नालंदा, यानी ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा। बेगूसराय में चौकीदारी कर के विरुद्ध आंदोलन एक हिस्सा था किसका?
तो ये आपका हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन का, यानी ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे प्रश्न है, निम्न में से किस युद्ध के पश्चात ईस्ट इंडिया कंपनी का बंगाल पर शासन स्थापित हो गया है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी बक्सर का युद्ध। क्या हो जाएगा? बक्सर का युद्ध। आगे आपका प्रश्न है कि बिहार में नवपाषाण काल के अवशेष किस क्षेत्र या फिर जिला में जिला से प्राप्त हुए हैं? तो ये आपको देखने को मिलता है सारण एवं वैशाली, यानी ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। बिहार का कौन सा राज्य उत्तर वैदिक काल का एक महत्वपूर्ण राज्य था? उत्तर वैदिक काल का, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए विदेह का। क्या हो जाएगा? विदेह। विश्व का पहला राष्ट्र, सॉरी, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा जो है स्थापित किया गया था? तो दोस्तों आइए आपका हो जाएगा ऑप्शन बी लिच्छवी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि महाभारत तथा पुराणों के अनुसार मगध क्षेत्र में किस राजवंश का उल्लेख जो है सर्वप्रथम मिलता है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा यानी बृहद्र बृहद्रथ वंश हो जाएगा। ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। बिंबिसार कितने वर्ष की आयु में मगध साम्राज्य के सिंहासन पर बैठा था? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी पंद्रह वर्ष। याद रखेंगे पंद्रह वर्ष। आखिरी प्रश्न है इस सेट का कि मौर्यकालीन प्रांतों में किस प्रांत की राजधानी जो है पाटलिपुत्र थी? पाटलिपुत्र। तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा प्राच्य। आप याद रखेंगे प्राच्य। तो दोस्तों पचास प्रश्न आपका समाप्त होता है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपने कितना प्रश्न सही किया है कमेंट करके बताइएगा। कल आपका पक्का EDU_TERIA का पाँच हज़ार प्लस में से आपका पांचवा यानी छठा वीडियो आपका आएगा, वो भी आपका पाँच सौ क्वेश्चन के साथ आएगा। उसके बाद मैंने सोचा है जो Bpsc का आपका प्रीवियस ईयर जो आपका एग्जाम में पूछा हुआ है, क्यों ना उसको भी आपको आखिरी समय में हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी का आपके साथ रख दिया जाए, क्योंकि वहाँ से भी आपका प्रश्न जो है डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिलता है। तो उम्मीद है कि वीडियो को आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और अपना सुझाव जरूर कमेंट में करेंगे। मिलते हैं नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही।